शादी ब्याह में आपने तो बालूशाही खाया होगा, पर घर पर कभी नहीं बनाया होगा या फिर घर पर बनाया होगा तो वो बिल्कुल हलवाइयों जैसी नहीं बनी होगी। आप देख सकते हैं ये बालूशाही बिल्कुल हलवाइयों जैसी दिख रही है, ये जैसे दिखने में ऊपर है वैसे ही अंदर है। तो इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखिए, इसमें मैंने सारे ट्रिक और टिप्स के साथ यहाँ पर शेयर किया है जिससे आप घर पर हलवाइयों जैसी बालूशाही बना सकते हैं। आप देखिए अंदर से ये कितनी जूसी लग रही है, तो लग रही है ना बहुत टेम्पटिंग। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा अच्छी तरह ध्यान से देखिए और देखिए ये खस्ता भी है। तो चलिए देर नहीं करते हैं, चलते हैं वीडियो की तरफ।
Hi hello friends, TRADITIONALCOOKINGWITHINDU में आप सबका स्वागत है। मैं हूं इंदु।
बालूशाही बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर लूँगी मैदा। मैदे को हमेशा छान के लीजिए। तो यहाँ पर मैं दो कप मैदा लूँगी। मैदा आप देखिए ना ज़्यादा ऊपर से भरा होना चाहिए और ना ही खाली होना चाहिए, बिल्कुल प्लेन। इस मेजरमेंट को आपको ध्यान देना है। तो दो कप मैदा लेना है आपको। आप जिस कप से मेजरमेंट करेंगे आपको उसी कप से घी और पानी का भी मेजरमेंट लेना है। आप इस तरह कोई घर की कटोरी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इस तरह कोई कप। तो इस कटोरी से ही मैंने दो कप मैदा और आधा कप पानी और आधा कप घी लिया है। तो इसी बात का आपको ध्यान देना है। और पानी यहाँ पे मैं डालूँगी बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर ये आसानी से बाज़ार में मिल जाता है। ये है एक छोटा चम्मच। अब इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक। नमक डालना बहुत ज़रूरी है। कोई भी मीठे सामान में या कोई भी आप बनाते हैं मिठाई, उसमें हल्का सा नमक डाल देंगे तो उसका आप देखेंगे फ्लेवर बहुत ही इन्हेंस हो जाता है। और ये मैंने लिया है घर में बना होममेड देसी घी। आप कोई भी देसी घी ले सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए। अगर वो थिक हो गया है तो आप उसे माइक्रोवेव कर लीजिए या फिर गैस पे हल्का सा मेल्ट कर दीजिए, क्योंकि जो थिक की क्वांटिटी होती है अगर आपने मेल्ट किया तो घी की क्वांटिटी बढ़ जाती है। तो इस बात का आपको ध्यान देना है, घी थोड़ा लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए। तो देखिए आधा कप घी और आधा कप पानी। तो यहाँ पर दो कप मैदे में ये मेजरमेंट को आपको ध्यान देना है, आधा कप घी और आधा कप पानी पूरा लग जाता है। तो मैंने पानी धीरे-धीरे करके डाला। अगर आपको लग रहा है कि मैदा आपका ज़्यादा गीला हो गया तो थोड़ा सा आप उसमें और मैदा ऐड कर सकते हैं, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे इस तरह तोड़ रही हूँ। मुझे इसे पूरा अच्छी तरह गूँथना नहीं है आटे की तरह, बस हल्का सा इसे मैं इकट्ठा कर लूँगी। और बस देखिए इसे मैं अब इस तरह मैंने तोड़ तोड़ के देख रहे हैं, बिल्कुल ये, ये स्टेप को आप ध्यान दीजिए। बालूशाही परफेक्ट बनाने के लिए ये स्टेप बहुत ज़रूरी है। इसे मैंने हाथों से फैलाकर इसे इस तरह देखिए ऐसा फोल्ड कर दिया। अब मैंने यहाँ से भी काट दिया और इसे फोल्ड कर दिया। अब मैं इसे फिर इस तरह देखिए हाथों से ही इस तरह चपटा कर करके फिर से इसे फोर पार्ट में डिवाइड करूँगी। इस प्रोसेस को मैं तीन से चार बार करूँगी। तो देखिए इस तरह लेयर्स आ जाएंगे। तो ये लेयर्स का मतलब है आपकी बालूशाही बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो अब देखिए उसे मैंने राउंड कर दिया इस तरह लोई बनाने के लिए। तो अब मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ की लोई काट लूँगी। आपको जितना बड़ा बालूशाही बनाना है आप उसके हिसाब से लोई काट सकते हैं। आपको देखिए जस्ट लोई को हाथ में उठा के इस तरह गोल घुमा के प्रेस करना है। उसे आपको मतलब जैसे हम आटा गूंथते हैं रोटी बनाने के लिए, उस तरह उसे पूरा अलग नहीं करना है, नहीं तो जो लेयर्स है वो निकल जाएंगे। तो इसी तरह देखिए मैं सारे बालूशाही को इस तरह हाथों से राउंड करके प्रेस करके बीच में इसमें ये होल कर दूंगी। जब आप तेल में डालेंगे तो उसके पहले भी इसे एक बार हाथों से फिर से इसे प्रेस करके होल करके फिर डालिएगा। अब मैं यहाँ बना लेती हूँ चाशनी। चाशनी आप पहले भी बना सकते हैं, लेकिन बालूशाही डालते वक्त आपकी चाशनी हल्की गर्म होनी चाहिए, इस बात का आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कप शक्कर लिया है, उसमें थोड़ा पानी डाला है जिसमें मेरा शक्कर ये डूब जाए। मुझे यहाँ पर एक या दो तार की चाशनी की ज़रूरत नहीं है, बस चाशनी हल्की सी गाढ़ी, ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो बालूशाही चाशनी को अच्छी तरह एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी। इसमें देखिए कभी-कभी शक्कर हमें दिखती नहीं, लेकिन उसमें थोड़ा कचरा होता है, तो उसमें आप दो बूंद या फिर आधा चम्मच दूध डाल दीजिए, तो देखिए इस तरह वाइट वाइट आ जाएगा। तो ये जो शक्कर में जो भी कचरा रहेगा वो निकल जाएगा और आपका शक्कर बहुत ही क्लीन हो जाएगा। तो देखिए ये चाशनी, अब मैं इसमें डालूंगी केसर। मुझे इलायची का फ्लेवर इसमें नहीं पसंद है, इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। केसर ऑप्शनल है, लेकिन केसर डालने से इसका कलर बहुत ही गोल्डन हो जाता है और सुनहरा हो जाता है। चाशनी कभी-कभी वाइट पड़ जाती है, यानी क्रिस्टलाइज हो जाती है। उससे बचने के लिए आप इसमें डाल दीजिए तीन से चार बूंद नींबू का रस, उससे आपकी चाशनी क्रिस्टलाइज नहीं होगी। तो देखिए साथ में मैंने यहाँ पर तेल भी रख दिया है गर्म होने के लिए, जिसमें मैं बालूशाही को फ्राई करूँगी। तेल मुझे मीडियम गर्म करना है, ज़्यादा नहीं। आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा बबल्स आ रहा है। तो अब मैं इसमें डालूंगी बालूशाही। एक एक करके आप कोशिश कीजिए कि सारी बालूशाही साथ में डालिए, क्योंकि आप जब नेक्स्ट टाइम डालेंगे तो आपको फिर गैस का फ्लेम बंद करके तेल को मीडियम ठंडा करके फिर उसमें डालना होगा। तो देख रहे हैं आप, देखिए हल्का हल्का बबल्स आ रहा था। अब धीरे धीरे आप देख रहे हैं बालूशाही ऊपर आ गई है। पूरी बालूशाही को मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाऊंगी। आपको फ्लेम बिल्कुल हाई नहीं करना है, ये बात का भी आपको बहुत ध्यान देना है।
ये सबसे ज़रूरी बात है यहाँ पर। तो देखिए अब जैसे ही बालूशाही मेरी ऊपर आ गई है, मैं इसे हल्के हाथों से इस तरह पलट देती हूँ। जब तक बालूशाही आपके ऊपर ना आए, आपको स्पैचुला यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं इसे दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लूँगी। बालूशाही बनाना घर पे बहुत इजी है, आप इसे कभी भी बना सकते हैं, बना के स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए ये गोल्डन हो गया है। तो अब मैं इसे धीरे से निकाल लूँगी। निकालते वक्त मैं इसे टर्न करके निकालूंगी क्योंकि जो मैंने बीच में होल बनाया था उसमें तेल ना रहे। तो आप इसे उल्टा करके देखिए इस तरह उल्टा करके निकालिए ताकि इसमें एक्सेस तेल ना आए। यहाँ यहाँ पर मैंने चाशनी ले ली है। अगर चाशनी ठंडी हो गई तो आप उसे गर्म कर दीजिए, पर ज़्यादा भी गर्म ना रहे इस बात का ध्यान दीजिए। तो देखिए मैंने इसमें एक एक करके बालूशाही डाल दिया है। ऊपर से इस तरह चाशनी डालने से वो ऊपर से भी अच्छी तरह एब्जॉर्ब कर लेगी। तो इस तरह मैं बालूशाही को यहाँ पर 10 मिनट के लिए रख दूँगी ताकि वो अच्छी तरह कोट हो जाए, पूरा चाशनी से भर जाए। 10 मिनट बाद मैं देखिए इसे इस तरह हल्के हाथों से पलट लूँगी। तो देख रहे हैं कितना सुनहरा दिख रहा है और कितना प्यारा दिख रहा है। आप देख सकते हैं धीरे-धीरे चाशनी कितनी कम हो गई है, यानी बालूशाही ने उसे अच्छी तरह सोख लिया है, एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब मैं एक-एक करके बालूशाही यहाँ पर निकाल दूँगी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बना के देखिए। अगर आपको कुछ डिफ़िकल्टी होती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। तो वाह, लग रही है ना, बस थोड़ा सा ये सूना लग रहा है। अब मैं इसे सजा दूंगी इस तरह पिस्ते से। तो देख रहे हैं कितना बढ़िया दिख रहा है। सच मानिए खाने में भी उतना बढ़िया है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं दिवाली सेक्शन में और भी बढ़िया और मज़ेदार रेसिपी आपके लिए लेके आऊँगी। तो बाय।